जब भी आप फ्रांकी और रैप बनाने की सोचते हो तो तो आपके मुँह में पानी आ जाता है ना? तो चलिए इसका एक जुगाड़ बनाकर भी रख लेते हैं, यानी कि आज हम tortila बनाने वाले हैं। तो इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पर एक बोल में ले रही हूँ दो कप के करीब मैदा। बहुत अच्छा बनता है, ज़रूर इस तरीके से बनाना। मैं यहाँ पर दो कप मैदा के साथ वन फोर्थ कप कॉर्नफ्लोर ले रही हूँ, वन टेबल स्पून चीनी और वन फोर्थ टी स्पून हम यहाँ पर लेंगे बेकिंग सोडा और one fourth cup milk powder, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और वन फोर्थ कप हम इसमें रिफाइंड ऑयल मिला लेते हैं और आप चाहे तो इसमें बटर भी डाल सकते हो। और पहले हम इसे अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेते हैं, जैसे कि हमारे सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स अच्छे से मिक्स हो जाए। तो अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करके एक सॉफ्ट सा डो बनाकर रेडी कर लेंगे। आगे मैं आपको बताती हूँ कि आप इसे स्टोर भी कैसे कर सकते हो। हमारा सॉफ्ट सॉफ्ट डो बनकर रेडी हो चुका है। अब हम इस डो को हाफ एन आवर के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे और इसे हम अच्छे से कवर करके रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं। हाफ एन आवर के बाद अब हम इसमें से ही छोटे-छोटे लोइयाँ निकाल लेंगे, जिस तरह से हम रोटियाँ बनाते हैं। आप इस तरीके से बना कर तो देखिए, आपके फ्रांकी, रैप, रोल सभी अच्छे बनते हैं, बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी भी बनते हैं। अब हम रोटी को थोड़ा सा सूखा मैदा छिड़क कर अच्छे से बेल भी लेते हैं। अगर आपका वीडियो पसंद आए दोस्तों, प्लीज़ मेरी मेहनत को एक लाइक शेयर तो बनता है। अब यहाँ पर हमारा रोटी बनकर रेडी हो चुकी है, यानी कि tortila. इस तरह से हम सारे tortila को बेल लेते हैं। तवा को अच्छे से गर्म करने के बाद इसमें हम पहले tortila को डालेंगे। दो मिनट के बाद इसे फिर से पलट देते हैं। अब हम एक प्रेशर की मदद से इसे हल्का हल्का प्रेस करते हैं, क्योंकि हम इसे ज़्यादा नहीं सेकने वाले हैं, थोड़ा थोड़ा ही सेकेंगे। क्योंकि जब भी हम बाद में रैप या फ्रांकी बनाएँगे ना, उसी वक्त भी हम इसे थोड़ा सा और सेकना होता है, बटर या घी में हो, इसीलिए हम इसे ज़्यादा नहीं पकाने वाले हैं। बिल्कुल इसी तरीके से हम इसे पकाने वाले हैं। आप इसे स्टोर कैसे कर सकते हो? आप चाहे तो इसे सात दिन के लिए अपने फ्रिज में स्टोर कर सकते हो। आप एक नैपकिन की मदद से इसे स्टोर कर सकते हो। टटिया लो, उसके ऊपर एक नैपकिन, फिर से एक टटिया, फिर से एक नैपकिन और इस आप इसे किचन टॉवल से रैप करके अपने फ्रिज में रख देना। सात दिन तक आप इसे यूज कर सकते हो। आप देख सकते हो कितना सॉफ्ट बना है ये। जब भी आपको अचानक से मन करे फ्रैंकी या फिर रैप करने का, फ्रिज से निकालो, गरम गरम बटर से साथ सेक लो, इसमें स्टफिंग देकर गर्मा गर्म एंजॉय करना। Thanks for watching.